सभी का Tech Study ITI YouTube channel पर RPF Constable के फॉर्म भरे जा चुके हैं एंड होपफुली दसवीं पास आउट था तो आप सभी ने इसका फॉर्म फिलअप किया होगा और इसकी तैयारी में भी आप लोग लगे होंगे। तो आज का वीडियो इसी पे होने वाला है RPF Constable, चूंकि आप सबको पता है एएलपी एंड टेक्नीशियन के एग्जाम के बाद ही जस्ट आपका RPF Constable का एग्जाम भी कंडक्ट कराया जाएगा। टेंडर ऑलरेडी आउट हो चुके हैं तो ज़्यादा समय नहीं है, तैयारी आपको बेहतरीन तरीके से करनी होगी। तो कुछ यहाँ पे बिंदुओं पे चर्चा करेंगे कैसे आप एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, बेस्ट बुक्स क्या होंगी आरपीएफ एग्जाम की, साथ ही एग्जाम पैटर्न एंड सिलेबस ये भी आपको जरूर देख लेना चाहिए जिससे आपकी RPF Constable Exam की बेहतरीन तैयारी हो सके। तो इन सभी बिंदुओं पे देखेंगे इसी वीडियो में। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा एंड साथ में वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। यहाँ पे आपको सभी तरह की जॉब की अपडेट, इन्फॉर्मेशन, इसके साथ साथ पढ़ाई की वीडियोज हमेशा इस चैनल पे मिलती रहती है। स्पेशली आईटीआई छात्रों के लिए ये चैनल पूरी तरह से डेडिकेटेड है। अगर आप RPF Constable Exam की बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो इसमें आपको चक्षु पब्लिकेशन बहुत हेल्पफुल हो सकता है, क्योंकि ये डेडिकेटेड, इन्होंने एसआई छोड़ के सिर्फ और सिर्फ कांस्टेबल पे इन्होंने फोकस किया अपनी बुक्स के माध्यम से और बहुत ही बेहतरीन बुक्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। आप सबको पता है कि RPF Constable के एग्जाम में रेलवे में जो रीजनिंग है, मैथ है एंड आपका करंट अफेयर्स, यही तीन पार्ट होता है, जिसमें करंट अफेयर्स आपके 50 क्वेश्चन और ये 35-35 क्वेश्चन यानी 70 क्वेश्चन रहता है, कुल 120 क्वेश्चन आपके होते हैं। तो आप इससे तैयारी प्लान कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, मैथ्स, रीजनिंग और जो सामान्य अध्ययन है, करंट अफेयर्स है, इन बुक्स को आपको कंप्लीट करना है, इसकी स्टडी आपको कंप्लीट करनी है। और ये पढ़ाई कर लेने के बाद जब आप डिटेल सिलेबस, क्योंकि ये पूरे सिलेबस पे चैप्टर वाइज आधारित है, ये कंप्लीट कर लेने के बाद आपको क्या करना है कि जो RPF Constable का इनका स्टडी गाइड है ये आपको हेल्प करेगा। स्टडी गाइड आपको यहाँ पे स्टडी गाइड में आपको 2000 से ज़्यादा क्वेश्चंस मिल जाएंगे। एंड इसके बाद लास्ट में आपका क्या होता है कि आप प्रीवियस ईयर के question papers and practice set solve करते हैं, जिससे क्या होता है कि आपकी तैयारी और ज़्यादा बेहतर हो जाती है। पहले इन तीन से प्रिपरेशन करिए, फिर आप अपना स्टडी गाइड एक बार रीड करिए, इसके बाद आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करिए, साथ में यहाँ पे जो प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं इनको सॉल्व कीजिए एंड लास्ट में आपका रिवीजन जो है भी आपकी स्टडी गाइड से हो जाएगा। तो ये एक कंप्लीट पैकेज हो जाएगा आपकी तैयारी का। तो आप चाहें तो AMAZON पे, FLIPKART पे या चक्षु बुक्स डॉट कॉम पे आप इनको ऑर्डर कर सकते हैं, सभी प्लेटफॉर्म पे आपको ये मिल जाती है। यहाँ हम आपको अगर बुक का एक सैंपल भी दिखाएं तो ये बेहतरीन बुक आप जब यहाँ देखेंगे पूरा आपको यहाँ पे प्रैक्टिस सेट प्रॉपर मिलेंगे, आपको सॉल्व पेपर्स मिलेंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स मिलेंगे। आप देखेंगे पूरे 120 क्वेश्चन जो पैटर्न होता है वैसा आपको मिलेगा, साथ में उनका आपको आंसर की मिलेगा, नीचे आपको एक एक क्वेश्चन की प्रॉपर व्याख्या मिलती। मीन्स आप यहाँ से भी अगर पढ़ाई करते हैं तो आपकी पूरी डिटेल स्टडी होती है। ये नहीं होता कि आपने उन्यासी का डी देख लिया बस डी सही है। उसके साथ साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, एक क्वेश्चन का आंसर आप देखेंगे, आपको और ज़्यादा बेहतरीन यहाँ पे समझ मिलेगी। तो इस वजह से आपकी तैयारी और ज़्यादा बेहतर हो जाएगी।
अब यहाँ पे जैसे हम बात करें नंबर ऑफ सेक्शंस अगर एग्जाम के RPF Constable Exam के आपके क्या रहेंगे, तो सेक्शन आपके तीन होंगे। जनरल अवेयरनेस होगा जिसमें आपके 50 क्वेश्चन रहेंगे, अरिथमेटिक होगा यानी मैथमेटिक्स होगा जिसके 35 क्वेश्चन रहेंगे, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग होगा जिसके 35 क्वेश्चन रहेंगे। कुल क्वेश्चन होंगे आपके 120, टोटल नंबर आपका रहने वाला है 120 और समय मिलेगा आपको 90 मिनट। जिस तरह से 120 क्वेश्चन में 90 मिनट आपको मिल रहा है, इससे क्लियर है कि आपको एक क्वेश्चन पे एक मिनट से भी कम मिल रहा है। तो जो क्वेश्चन का लेवल होगा, चूंकि टेंथ पास वैकेंसी है तो क्वेश्चन का लेवल इजी टू मॉडरेट रहेगा। बहुत हाई लेवल के क्वेश्चन आपसे यहाँ पे नहीं पूछे जाएंगे। इवन जो जनरल अवेयरनेस है तो आपके सारे वन लाइनर जो क्वेश्चन होते हैं ना उसी से उठते हैं। तो आप अगर उन बुक्स से तैयारी अच्छी किए रहेंगे तो आप ये 10 सेकंड 15 सेकंड में इन सब का आप आंसर आसानी से कर पाएंगे। नेगेटिव मार्किंग 1/3 की रहेगी। अगर आप किसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करते हैं तो उसका आपको कोई नंबर नहीं मिलेगा, ना ही उसका कोई नंबर कटेगा। लेकिन अगर आप अटेम्प्ट करते हैं गलत होता है तो एक तिहाई नंबर आपके काट लिए जाएंगे। तो ये है आपका पैटर्न। इसी पैटर्न पे आपको अपनी तैयारी करनी है और जो आप बुक से तैयारी करेंगे, देखिए हमेशा क्या होता है, आप ऑनलाइन स्टडी कीजिए, ऑनलाइन स्टडी आपकी हेल्प करती है। ऑनलाइन स्टडी में अगर आपके कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है तो उसको समझने में मदद मिलती है। लेकिन अगर आप किताबों से दूरी बना लेंगे तो कहीं ना कहीं आपकी तैयारी हैम्पर होगी, क्योंकि जो ज्ञान किताबों में होता है वो ज्ञान आपको ऑनलाइन स्टडी के माध्यम से नहीं मिल सकता। अगर आप किताबों से अपना बेसिक क्लियर रखते हैं हर चीज़, तब आप कहीं ना कहीं जो ऑनलाइन पढ़ाई होती है उस पर फोकस करते हैं, वहाँ पे कोई चीज़ सॉल्व कराई जा रही, मॉक टेस्ट कराए जा रहे हैं, उसको करते हैं, तब उससे आपकी हेल्प होती है। तो इस तरीके से आप लोग कांस्टेबल एग्जाम का अपना तैयारी प्लान कीजिए, जिस पे ज़्यादा फोकस करना आपको, जैसे मैथमेटिक्स और रीजनिंग क्या है आपको सॉल्व करना होगा। अगर इसमें आपका बेसिक नहीं क्लियर है तो इस पर आपको ज़्यादा समय देना है। डेली कम से कम मैथ का एक चैप्टर सिलेबस के हिसाब से आप उसको ज़रूर तैयार कीजिए, ठीक है। जैसे एक दिन आपने नंबर सिस्टम पढ़ा, अगले दिन आपने जो और टॉपिक्स हैं उसको पढ़ा, बुक में भी आपको टॉपिक वाइज चैप्टर वाइज मिलेगा। तो एक चैप्टर का टारगेट बनाइए, डेली हम मैथमेटिक्स का एक चैप्टर और रीजनिंग का पूरा एक जो आपका चैप्टर रहेगा उसको हम कंप्लीट करेंगे, उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी करेंगे, उसकी एक शॉर्ट नोट्स भी बनाएंगे। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो ऐसे और इससे बेहतरीन तैयारी करने वाले बहुत सारे छात्र हैं, आप उन्हीं भीड़ में कहीं ना कहीं खो जाएंगे, आप यहाँ पर सिलेक्शन फिर नहीं ले पाएंगे, क्योंकि वैकेंसीज कम है, फॉर्म ज़्यादा भरे गए हैं, तो मेहनत भी आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी। और जनरल अवेयरनेस जो है ये तो आपको कंटिन्यू पढ़ना है, डेली आप जितना हो सके इसको पढ़िए, इसके मॉक टेस्ट दीजिए, इसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखिए, क्योंकि ये जितना ज़्यादा आप देखेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। वन लाइनर ही आता है, इसमें आपको बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ सॉल्व करने का है, सोचने का समय नहीं रहेगा। अगर आपने अच्छे से तैयार किया है तो इसको आप आसानी से कर पाएंगे, ठीक है। अब यहाँ कुछ एक पॉइंट्स हैं, छः पॉइंट्स हमने लिखे हैं। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले सिलेबस को समझ लेना, उनको बिंदुवार नोट कर लेना। जिस दिन जिस टॉपिक को ख़त्म करें उसको आप क्रॉस करते जाइए, हाँ आपने इसको कंप्लीट कर लिया, ठीक है।
दूसरा, अब उसी तरीके से अपनी स्टडी को आप प्लान कीजिए जिससे आपका डेली का जो रूटीन हो, कम से कम four to five six hours आप डेली पढ़िए और उसमें टू आवर्स थ्री आवर्स इस तरह से एक एक टॉपिक को आप क्या करेंगे, देंगे, जिससे कि आपका उस दिन उतना ज़्यादा वो कंप्लीट हो सके। और अगर जिस दिन नहीं कंप्लीट होता है तो आप कोशिश करिए अपने बिजी शेड्यूल हो चाहे जैसा शेड्यूल हो उसमें और समय निकाल के उसको दीजिए और उसको कंप्लीट कीजिए। जितना आप सुबह टारगेट लेंगे, एक बार बनाएंगे, उतना आप दिन भर में कंप्लीट करेंगे। बिना उसे कंप्लीट किए आप कहीं नहीं जाएंगे या कहीं नहीं या सोएंगे नहीं रात में, भले आपका वो नींद छः घंटे की जहाँ पाँच घंटे आपकी हो जाए, ठीक है। दूसरा है, जो आप पढ़ रहे हैं ना, बुक्स हो गई, जो भी हो गया, उसको एक कंपाइल करके एक लिस्ट बना लीजिए कि मतलब किस बुक से आप क्या-क्या तैयारी कर रहे हैं। करंट अफेयर्स के लिए आप चाहें तो लूसेंट वगैरह भी रेफर कर सकते हैं। अगर आप एक पैकेज इन्हीं का लेते हैं तो अच्छी बात है, अगर चाहें तो आप लूसेंट वगैरह से भी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। फिर आपका क्या है, प्रीवियस ईयर के जो कांस्टेबल के क्वेश्चन पेपर्स हैं उनको आपको ज़रूर सॉल्व करना है। अगर उन्हें आप सॉल्व करते हैं तो आपको एक आइडिया लगता है, आपको अपना एक अंदाज़ा होता है कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स थे उसमें मैं कितना अटेम्प्ट कर पा रहा हूँ, मैं किस गहराई में हूँ, किस लेवल की अभी हमको और मेहनत करनी पड़ेगी। और सभी डिस्ट्रैक्शन से दूर हो जाइए। अगर आप इंस्टाग्राम, यूट्यूब पे टाइम वेस्ट कर रहे हैं, इधर उधर घूम रहे हैं, उन सबको अभी छोड़ दीजिए, क्योंकि अभी अगर आप घूमेंगे हो सकता है फिर आप ज़िंदगी भर बस घूमने का ही समय आपके पास रहेगा। एक बार ये सब छोड़ दीजिए, पढ़ाई कर लीजिए, सेलेक्ट हो जाइए, फिर जितना घूमना खूब घूमिएगा, उसके बाद आपको कोई रोकने वाला नहीं होगा ना, एंड आप अपने करियर में भी आगे बढ़ते रहेंगे। नेक्स्ट है आप consistent practice is key to success. किसी भी एग्जाम में आपको सेलेक्ट होना है ना तो आपको प्रैक्टिस जो है ना वो कंसिस्टेंटली करनी है। ऐसे कंसिस्टेंट का मतलब होता है डेली, हमेशा करनी, एक रूटीन पे करनी है। ऐसे इंटरमिटेंट नहीं कहा संडे आज पढ़ लिया, आप चार दिन नहीं पढ़ेंगे फिर पांचवें दिन पढ़ लेंगे, ऐसे आप पढ़ेंगे तो फिर आपका मुश्किल हो जाएगा सिलेक्शन। और जो प्रैक्टिस पेपर्स है ना, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करने के बाद आप प्रैक्टिस जो सेट है उसे करिए। प्रैक्टिस सेट में क्या होता है, वो संभावित क्वेश्चन होते हैं कि पहले पूछे गए, अब ऐसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो प्रैक्टिस सेट को आप लोग जरूर सॉल्व कीजिए। प्रैक्टिस सेट जितना ज़्यादा आप सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा आपका कॉन्फिडेंस और तैयारी बूस्ट होगी, ठीक है। अपने प्रोग्रेस को एसेस करना है आपको, उसके लिए आपको क्या करना है, बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस हैं उस पर आपको मॉक टेस्ट मिल जाएगा, उस पर आप मॉक टेस्ट दीजिए। प्रैक्टिस सेट से भी आप अपना एसेस कर सकते हैं और मॉक टेस्ट भी ऑनलाइन आपको अवेलेबल हो जाते हैं फ्री में, वहाँ पे भी आप जाके अपना मॉक टेस्ट दे के भी अपनी परफॉर्मेंस को, अपनी तैयारी को एसेस कर सकते हैं। तो ये कुछ बिंदु हैं जिससे आप RPF Constable Exam की बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। दसवीं पास का एग्जाम है, आप अगर आईटीआई कर रहे हैं, आपने फॉर्म भरा है, तब भी इसमें आप लग जाइए तैयारी में। थोड़ा सा टफ है सिलेक्शन, एग्जाम के बाद आपको पीईटी एंड पीएमटी से भी गुजरना पड़ता है, लेकिन नौकरी अच्छी है, ड्यूटी का ज़्यादा प्रेशर नहीं है, ठीक है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात है, प्रमोशन वगैरह भी इसमें आपको अच्छे मिल जाते हैं, ठीक है। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक और शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर नहीं किया है अभी तक आपने तो। Thank you.